Good morning class three. Welcome again Hindi grammar online classes. So students आज हम हिंदी ग्रामर का चैप्टर नंबर इलेवन काल टेंस के बारे में अध्ययन करेंगे कि काल किसे कहते हैं, काल की क्या परिभाषा होती है, काल के कितने भेद होते हैं, ओके, और उनकी पहचान कैसे करते हैं। तो जल्दी से सभी अपनी बुक ओपन कीजिए, हिंदी ग्रामर चैप्टर इलेवन काल। देखिए परिभाषा, क्रिया के जिस रूप से काम के होने के समय का पता चले, जिस समय का पता चले कि हमने वो काम कब किया, पहले कल किया था, आज करेंगे या कल करेंगे, इस चीज के बारे हम हमें ज्ञान हो तो उसे हम क्या कहेंगे, काल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से काम के होने के समय का पता चले उसे काल कहते हैं। ओके, जैसे फॉर एग्जाम्पल, मीरा खाना खा रही है, मीरा ने खाना खाया, मीरा ने खाना खाया था। इससे हमें पता चला कि मीरा खाना खा रही है, खा रही है प्रेजेंट हम उसे देख पा रहे हैं, तो ये कौन सा काल हुआ, वर्तमान काल। मीरा ने खाना खाया था, खाना खाया था हमें नहीं पता कि उसने कब खाना खाया था, ना हमने उसको देखा, तो खाया था किस टाइम खाया था, कल खाया था, किस टाइम खाया था, ये किस में गया, भूतकाल में। मीरा खाना खाएगी, कब खाएगी, हैव अ नो आइडिया, हमें नहीं पता, ना हमने उसे देखा। खाएगी मतलब भविष्य काल में। ओके, सबको समझ आया? क्रिया के जिस रूप में काम के होने का समय पता चले उसे क्या कहते हैं, काल। काल का अर्थ है समय। काल के कितने भेद होते हैं, तीन, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। देखिए भूतकाल, राघव गया था, जिसमें था शब्द आ जाए वो क्या है, भूतकाल। जिसमें है आ जाए शब्दों के अंत में, वाक्य के अंत में, वर्तमान काल। जिसमें गा, जाएगा, आएगा, गा आ जाए वह भविष्य काल। राघव गया था, गया था राघव, हमें नहीं पता वो कब गया था, तो भूतकाल। राघव जाता है, हम उसे देख पा रहे हैं प्रेजेंट में कि राघव जाता है, तो वो क्या हुआ, वर्तमान काल। राघव जाएगा, कब जाएगा रावण, राघव हमें नहीं पता, तो कौन सा काल हुआ, भविष्य काल। ओके, अब देखिए काल के भेद। पहला, भूतकाल। भूतकाल की पहचान कैसे होती है? जो समय बीत गया हो, उसे भूतकाल कहते हैं। जो काम हम कर चुके हैं, जैसे हमने सुबह का नाश्ता कर लिया कर लिया, अब हम वो दोबारा नहीं कर रहे काम, कर बैठे हम वो काम। जो समय बीत गया हो, सुबह चली गई, दोपहर हो गई तो सुबह का क्या हुआ? भूतकाल। दोपहर क्या हुई? प्रेजेंट। शाम होने वाली है, शाम क्या हुई? भविष्य। ओके? जो समय बीत गया हो उसे भूतकाल कहते हैं। इन वाक्यों के अंत में था, थी, थे आदि आते हैं। जैसे नमन हंस रहा था, नमन हंस रहा था, था आया इसके अंदर, देखिए था आया, नमन हंस रहा था, कब हंस रहा था? वो समय बीत चुका, हमें नहीं पता वह कब हंसा था, तो यह किसमें आया? भूतकाल में। ओके, इसको वर्तमान काल में ट्रांसफर कीजिए। नमन हंस रहा है, यहाँ है नमन हंस रहा था, अब इसको वर्तमान काल में देखिए, नमन हंस रहा है, है आया, हम उसको प्रेजेंट में देख पा रहे हैं कि नमन क्या कर रहा है, हंस रहा है, तो वो क्या है? वर्तमान काल। ऐसे ही भविष्य काल, आने वाला टाइम, भूतकाल जो चला गया, वर्तमान काल जो हम देख पा रहे हैं प्रेजेंट टाइम, भविष्य काल जो आने वाला पल है। भविष्य काल का बनाओ, नमन हंसेगा, कब हंसेगा हमें नहीं पता, भविष्य में अभी एक घंटे बाद हंसेगा, कल हंसेगा कि परसों हंसेगा, तो नमन हंसेगा भविष्य काल। ओके, नेक्स्ट वन is वर्तमान काल। क्रिया के जिस रूप से उसके चल रहे समय में होने का बोध हो उसे वर्तमान काल कहते हैं। इन वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते हैं आदि आते हैं। जैसे सोहन खाना खा रहा है, सोहन खाना खा रहा है, हम उसको प्रेजेंट में देख रहे हैं, हम सुन रहे हैं कि वह खाना खा रहा है, तो ये क्या हुआ? वर्तमान काल। सोहन ने खाना खाया था, कब खाया हमें नहीं पता, तो क्या हुआ? भूतकाल। सोहन खाना खाएगा, कब खाया खाएगा I have no idea, so this is भविष्य काल। ओके, फ्यूचर टेंस बोलते हैं ना भूतकाल को पास्ट टेंस, वर्तमान काल को प्रेजेंट टेंस एंड भविष्य काल को फ्यूचर। ओके, सबको समझ आया? नेक्स्ट वन is भविष्य काल।
क्रिया के जिस रूप से कार्य के आने वाले समय में होने का बोध हो, आने वाले समय में होने का बोध हो, उसे भविष्य काल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप में कार्य के आने वाले समय का बोध हो, उसे भविष्य काल कहते हैं। इन वाक्यों में अंत में गा, गी आदि आते हैं। जैसे मैं कल घर जाऊँगा, कल जाएगा, अभी वह गया नहीं है तो जाऊँगा, तो ये क्या हुआ? भविष्य काल। वह दो बजे आगरा जाएगा, अभी नहीं गया, जब दो बजेंगे तब जाएगा, तो क्या हुआ? यह भविष्य काल। ऐसे ही इसका भूतकाल बनाइए। मैं कल घर जाऊँगा, भविष्य काल। मैं कल घर गया था, कल गया था ना, आज तो नहीं गया, मैं कल घर गया था, तो क्या हुआ? भूतकाल। मैं घर जा रहा हूं, तो क्या हुआ? वर्तमान काल। ओके, ऐसे भूतकाल और भविष्यकाल और वर्तमान काल की पहचान करते हैं। सबको समझ आया? Is that clear? अब देखिए शॉर्टकट मेथड, भूतकाल कैसे पहचानते हैं? बीता हुआ काल, जो बीता हुआ समय होता है, जो जा चुका है, जिसके बारे में हमें नहीं पता, यस्टरडे, बीता हुआ समय, तो वो क्या हुआ? भूतकाल। जैसे रौनक ने खेल खेला, कब खेला? यस्टरडे में खेला उसने, तो क्या हुआ? यह है भूतकाल। वर्तमान काल, वह काल जो जारी है, रिप्रेजेंट है, जो हम देख पा रहे हैं अपनी आँखों के सामने, जो काम चल रहा है, जो समय चल रहा है, वह है वर्तमान काल। रौनक खेल रहा है, तो क्या हुआ? यह वर्तमान काल। भविष्य काल, भविष्य काल की पहचान आने वाला काल, आने वाला काल, तो क्या हुआ? ये भविष्य काल, आने वाला काल। रौनक खेलेगा, रौनक कब खेलेगा? टुमारो खेलता है, या अभी एक बजे हैं या दो बजे हैं, दस बजे हैं, कब खेलेगा? शाम को खेलेगा, रात को खेलेगा, कोई टाइम फिक्स नहीं है, रौनक खेलेगा। तो ये किसमें हुआ? भविष्य काल में। इंपॉर्टेंट लाइंस ये आपको अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है। ओके, नोटबुक में नोट डाउन करना है। Chapter now complete. Question answers आपको पीडीएफ फाइल में मिलेंगे। नेक्स्ट वन is भूतकाल, वर्तमान तथा भविष्य काल के तीन तीन उदाहरण दीजिए। भूतकाल के आप करना स्वयं, जैसे रौनक ने खेल खेला, भूतकाल। रौनक खेल रहा है, वर्तमान काल।
ओके, रौनक खेलेगा भविष्य काल, या हम ऐसे लिखेंगे रौनक ने खेल खेला था, ये क्या होगा? भूतकाल। नमन हंस रहा था भूतकाल, नमन हंस रहा है वर्तमान काल, नमन हंसेगा भूतकाल। आरती पढ़ रही थी भूतकाल, आरती पढ़ रही है वर्तमान काल, आरती पढ़ेगी भविष्य काल। Change your next page, do it yourself work. This topic, कोष्टक में दिए गए काल के अनुसार वाक्यों को बदल कर लिखिए। भूतकाल, ये क्या है? चिड़िया पेड़ पर बैठी है, तो कौन सा है ये? वर्तमान काल। लेकिन हमें क्या बनाना है? भूतकाल। चिड़िया पेड़ पर बैठी थी, आप इस कोष्टक में लिखिएगा चिड़िया पेड़ पर बैठी थी। नेहा खाना बना रही है, कौन सा काल है ये? प्रेजेंट, वर्तमान काल, क्योंकि क्या आ गया इसमें? है। ओके, तो इसमें किसमें चेंज करना है? भविष्य काल में। तो क्या बनाएंगे? नेहा खाना बनाएगी। थर्ड, कल हम दिल्ली जाएंगे, कौन सा काल है ये? भविष्य काल। इसको किसमें करना है? वर्तमान काल में। हम दिल्ली जा रहे हैं, तो ये क्या होगा? वर्तमान काल। मोहन कविता लिख रहा है, लिख रहा है मतलब वर्तमान काल। भूतकाल में कैसे लिखेंगे हम? मोहन ने कविता लिखी थी। ओके, तो ये क्या हुआ इसका? भूतकाल। Do it yourself work in this topic in your notebook, neat and clean work. निम्नलिखित वाक्यों के काल बताइए। कल रमेश गोवा गया था, था शब्द आया तो भूतकाल। हम बाजार जाएंगे, गे शब्द आया तो भविष्यकाल। आकाश पढ़ रहा है मतलब वर्तमान काल। ओके, निम्नलिखित प्रश्नों के काल के सही उत्तर, do it yourself work and दिए गए चित्र के आधार पर तीन कालों में एक एक वाक्य बनाइए। अब ये आप your self work अपने आप स्वयं करेंगे। Okay students, now chapter is complete. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Bye bye all of you.